नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल फर्स्ट इन्वेस्टमेंट पे। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि कल कौन से स्टॉक्स परफॉर्म कर सकते हैं एंड निफ्टी बैंक निफ्टी का क्या सिनेरियो रह सकता है। तो जिस तरीके से हम लोगों ने देखा था कि मार्केट दोबारा एक गैप अप ओपन हुई, थोड़ा सा ऊपर गई एंड उसके बाद हम लोगों ने फिर एक प्रॉफिट बुकिंग आते हुए देखी। सो यानी कि गैप अप के बाद दोबारा रिट्रेसमेंट आते हैं को हमें मिला। जिस तरीके से हमें लग रहा था कि आज के मार्केट पे एक रिट्रेसमेंट नहीं आएगा, मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर जाएगी एंड हाई लेवल्स पे ही क्लोज होगी, बट जिस तरीके से हम लोगों ने देखा था कि फिर दोबारा प्रॉफिट बुकिंग आ रही थी, तो हमें लग रहा है कि मार्केट का स्ट्रक्चर थोड़ा सा वीक हो रहा है, बट अभी भी इंपॉर्टेंट लेवल्स ब्रेक नहीं हुए हैं। तो जब तक वो लेवल्स ब्रेक नहीं होते तब तक हम लोग मार्केट पे शॉर्ट के लिए नहीं जाएंगे, कंफर्मेशन के लिए वेट करेंगे एंड हम लोग अभी बाय के लिए ही जाएंगे, ठीक है। सो जो मुझे बेसिकली लगता है कि मार्केट यहाँ से अपसाइड दिखा सकती है in a short term and almost 15,500 तक निफ्टी जा सकता है। So let's wait and watch किस तरीके से मार्केट मोमेंटम करती है। गाइस एक इंपॉर्टेंट बात और, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि मैं 5 स्टॉक्स डेली यहाँ पर आप लोगों को अपलोड करके देता हूँ, प्लस एक्स्ट्रा 2 स्टॉक्स मैं आप लोगों को INSTAGRAM पे भी देता हूँ। फॉर एग्जांपल मैंने कल सेल प्रोवाइड करवाया था जो कि 4% की अपमूव आज दिखा के गया है। सो आप लोग हमें INSTAGRAM पे भी फॉलो कर सकते हैं। सो इन टोटल आपके बाद 7 स्टॉक्स हो जाएंगे। प्लस कुछ ऐसी छोटी मोटी अपडेट्स होते हैं जो मैं आप लोगों को यूट्यूब पे नहीं बता सकता टाइम टू टाइम, तो मैं वो INSTAGRAM पे पोस्ट कर देता हूँ अपनी स्टोरीज के थ्रू या आईजीटीवी के थ्रू, तो आप लोग हमें वहां पर फॉलो कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल फ्राइडे को मैंने गोल्ड के लिए बाय के लिए दिया था, अराउंड 47,100 के आसपास मैंने बोला था कि you can buy in a gold and वहां पर उसने बहुत अच्छी मूवमेंट दी है। मैं आपको चार्ट्स भी दिखाऊंगा। एंड मैंने वहां पर बोला था कि मैंने यूएस की मार्केट पे गोल्ड को बाय करा हुआ है, मतलब मैंने 1800 डॉलर्स पे गोल्ड को बाय करा हुआ है। So right now this particular gold मुझे eight eleven thousand sorry eleven thousand dollar का प्रॉफिट दे रहा है। INSTAGRAM पे मैं आज पोस्ट करने वाला हूं उसे, आप जाके चेक भी कर सकते हैं। प्लस मैं आप लोगों को एक बार गोल्ड का सेटअप भी दिखा देता हूं अगर आप लोगों को लगता है। Just wait a second. Yes, so this is the gold. या आप यहां देख सकते हैं अराउंड 1832 पे चल रही है पर्टिकुलर गोल्ड। सी एक सिंपल एनालिसिस थी, बिल्कुल सिंपल एनालिसिस थी। या आप यहां देख सकते हैं एक रेंज के अंदर ये पर्टिकुलर गोल्ड काम कर रहा था, एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल के एग्जैक्ट सपोर्ट पे था and we go for a buy at this particular level. Friday को जो मोमेंटम आई थी। अगर मैं आप लोगों को सिंपल गोल्ड का फ्यूचर का चार्ट दिखा देता हूं इन इंडियन मार्केट, तो आप देख सकते हैं कि फोर्टीन सेवन थाउजेंड एट हंड्रेड पे पर्टिकुलर गोल्ड ट्रेड कर रहा है। सो, मैंने रिकमेंड करा था 47,100 पे एक आईजीटीवी पे वीडियो बनाई थी, अभी भी पड़ी हुई, आप जाके चेक कर सकते हैं। एंड आई थिंक कि अगर आप वहां पर भी अपडेट्स को लेंगे आप लोगों को डेफिनेटली प्रॉफिट होगा। नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, आप हमें INSTAGRAM पे फॉलो कर सकते हैं। सो, बढ़ते हैं अपनी स्टॉक्स की तरफ। गाइज ये जो पांच स्टॉक्स हैं, ये मेरे पांचों स्टॉक्स मेरे पोर्टफोलियो पे है, लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो के लिए है। तो ये मत सोचिएगा कि मेरे पोर्टफोलियो पे है तो मैं इसलिए आप लोगों को रिकमेंड कर रहा हूँ, क्योंकि ये वाले स्टॉक्स में मल्टीपल आप बार आप लोगों को बता चुका हूँ कि मैं यहाँ पर भी बाय कर रहा हूँ, मैंने यहाँ पर भी और एक्यूमुलेट करा है। सो, यहाँ पर कुछ पैटर्न्स के ब्रेकआउट आए हैं या फिर डेफिनेटली लगता है कि यहाँ से एक अपसाइड है, इसलिए आप लोगों को स्टॉक्स रिकमेंड करे जा रहे हैं। For example the first stock is Laurus Lab. Laurus Lab अब आज हम लोगों ने अपने क्लास पे भी इसके बारे में डिस्कशन किया था लॉरस लैब के अंदर। एंड, uh, या आप देख सकते हैं कि एक पर्टिकुलर रेजिस्टेंस था on a higher time frame. Let me show you. See, यहाँ एक मल्टीपल रेजिस्टेंस था, जब उसने रेजिस्टेंस को ब्रेक करा that become our support and eventually इसी लेवल से एक डबल बॉटम क्रिएट करके एक फॉल अप मूव, एक फिर डबल बॉटम एंड यहाँ से ऊपर जा रहा है। सो यस, यहाँ पर हम लोग एक बाय इनिशिएट डेफिनेटली करके चल सकते हैं। Right now this price is trading at, this stock is trading at 357। अगर ये 358 या 359 के ऊपर जाता है, हम लोग एक बाय सेटअप इसके अंदर भी जनरेट कर सकते हैं। ओके, और नेक्स्ट स्टॉक इज रतनाम। या इस पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर भी मैं बाय करने की सलाह दे रहा हूं। आप देख सकते हैं कि एक पेनेंट पैटर्न का हम लोगों ने देखा था कि एक ब्रेकआउट आया था। ब्रेकआउट आने के बाद मैंने इस ब्रेकआउट पे, इस कैंडल के ब्रेकआउट पे भी सजेस्ट करा था, बट कुछ नहीं हुआ। अगले दिन हम लोगों ने एक रीटेस्ट देखा एंड दोबारा एक मूव स्टार्ट हो चुकी है। So right now this particular stock is trading at 1646। अगर ये 1650 के ऊपर निकलता है और एक 15 मिनट की कैंडल क्लोज देता है, आप यहां पर एक बाय इनिशिएट करके चल सकते हैं। Why I am saying 15 minutes candle closing, because आप देख सकते हैं कि there is a resistance at this level. So इसको क्रॉस होने दीजिएगा तभी बाय करिएगा। Okay, our third stock is Persistent. Let me check. या our third stock is Persistent. ये वाला पर्टिकुलर स्टॉक भी आज हम लोगों ने, अ, अपने क्लास पे डिस्कस करा था, अराउंड 1735 या 40 के लेवल्स पे था। अभी जो इसकी क्लोजिंग हुई है, लेट मी शो यू, देख, अ, अ, 1775 पे जो मैंने इस पे लास्ट बाइंग बना रखी है दैट इज 1660 रुपीज के आसपास। ठीक है, इस लेवल पे जब ये लेवल ब्रोक हुआ था तभी मैंने एक बाय इनिशिएट करा था, क्योंकि हम लोगों ने अलर्ट्स लगा रखे होते हैं अपने Trading Account पे, जब भी वो अलर्ट आता है हमारा हम लोग तुरंत बाय कर लेते हैं। ठीक है, तो ये अभी भी एक बाय सेटअप है एंड मुझे लगता है कि ये 2000 लेवल्स तक भी जा सकता है within a matter of weeks. So इस पर्टिकुलर स्टॉक को भी अगर आप रखना चाहते हैं, अगर कल ये डिप देता है तो डेफिनेटली मैं बोलूंगा आप इसे एक्यूमुलेट करना स्टार्ट कर सकते हैं। ओके, और थर्ड फोर्थ स्टॉक इज डीकैल।
डीकैल पे भी बाय करने की सलाह दी जाएगी आप लोगों को। एंड आप देख सकते हैं, let me show you, see एक शार्प अप मूव, उसके बाद right continuously it's making from August it's lower lows and lower highs. अब अपने एग्जैक्ट ट्रेंड लाइन से जो इसकी सपोर्टिंग ट्रेंड लाइन है एग्जैक्ट उस प्राइस से ऊपर जा रहा है, बट हम लोगों ने आज भी बाय नहीं करा। ये स्टॉक भी हम लोगों ने डिस्कस करा था, हम लोगों ने बोला था जब ये लेवल ब्रेक होगा that is this particular trend line, because यहां देख सकते हैं इस लेवल पे सपोर्ट, इस लेवल पे सपोर्ट, जब सपोर्ट ब्रेक करा that become resistance, और अभी भी ये रेजिस्टेंस का एक्ट कर सकता है। सो अगर कल इसके ऊपर ये जाने की कोशिश करता है तब हम लोग एक बाय सेटअप जनरेट कर सकते हैं। एंड I think ये 170 प्लस तक के लेवल्स भी दिखा सकता है within a matter of months. So ये पर्टिकुलर स्टॉक भी हमारे पास ऑलरेडी है। मैंने यहाँ पर इसके ऊपर मैं और अच्छी पोजीशंस को ऐड करने वाला हूँ, because अभी मैंने थोड़ी बहुत इस पे जो पोजीशन ली थी वो इन्हीं लेवल्स पे ली थी, तो मैं और पोजीशंस ऐड करूंगा जब इसका ब्रेकआउट हमें देखने को मिलेगा। Okay, our last stock is Advance Enzymes. Just wait a second, या एडवांस एंजाइम्स में टाइप कर देता हूं। ओके, सो एडवांस एंजाइम्स पे हम लोग बाय करने के बारे में सोच रहे हैं। आई uh, थिंक कि वो नीचे होगा, या this is so Advance Enzymes में हमें बाय करना है। आप देख सकते हैं कि एक शार्प अपमूव के बाद दोबारा हमें एक कंटिन्यूस एक ब्रेकआउट देखने को मिला है फ्रॉम this particular level. देखिए एक अपमूव, उसके बाद एक consolidation and it gave a very very good breakout. So अभी एग्जैक्ट एक शार्प अपमूव के साथ इसने ब्रेकआउट दिया, सो we have to wait. ठीक है, मैं आप लोगों को स्टॉक रिकमेंड कर रहा हूं because I think कि अगर ये ऊपर जाएगा तो हम लोग अपॉर्चुनिटी मिस कर लेंगे। इसे डेफिनेटली वॉच लिस्ट के अंदर रखिएगा। अगर कल ये हॉल्ट कैंडल बनाता है या थोड़ा सा नीचे आता है, you have to go for a buy. ठीक है, या फिर अगर आप लोग बाय नहीं करते और अगर वो कंटिन्यूसली ऊपर जा रहा होता है तो आप लोग 366 के ऊपर बाय कर सकते हैं, because यहां पर एक छोटा सा रेजिस्टेंस है जो I think कि वो ब्रेक कर देगा। Okay, so these are the five stocks. अब बात करते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी की। So let me show you Nifty सब first of all 15 minutes time frame पे चलते हैं निफ्टी के। यस, सो निफ्टी के टाइम फ्रेम पे what we seeing कि एग्जैक्ट इस लेवल से एक ब्रेकआउट आया, ठीक है, इस लेवल से एक मोमेंटम हमें देखने को मिली। मोमेंटम देखने के बाद एक गैप अप हुआ, ये जो एक स्ट्रॉन्ग गैप अप हमें देखने को मिला। फिर right now it's making higher highs and higher lows. ठीक है, अपने प्रीवियस लो को ब्रेक नहीं कर रहा, अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक कर रहा है। So in accordance to Bank Nifty, in accordance to Bank Nifty, Nifty is very strong. ठीक है, because जो लाइफ टाइम हाई था that is 12,000 something, उसको जब ब्रेक करा तो ऑलमोस्ट उसके पूरे बॉटम से टॉप तक का 1.618% फिबोनाची एक्सटेंशन कवर करने वाला है। बट बैंक निफ्टी ने अभी ही अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक करा है कुछ टाइम पहले ही। सो बैंक निफ्टी पे हम लोग अगर बाय, अगर बाय चांस बैंक निफ्टी में सेलिंग आता भी है तो वहां पर हम शॉर्ट करके निफ्टी को एक बाय के रूप में लेकर चल सकते हैं।
ठीक है। सो यस, बट, uh, निफ्टी अभी के लिए बाय है। Let me show you bank Nifty as well. Bank Nifty पे आप देख सकते हैं कि, uh, एक शार्प अप मूव, एक फॉल एंड एक शार्प अप मूव, एग्जैक्ट इसी लेवल पे हमें एक रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। सो आई थिंक कि ये लेवल हमारे लिए एक डिमांड जोन है। अगर कल इंडेक्स पर्टिकुलर इस लेवल पे आता है तो हम लोग अगर इस लेवल से एक रिवर्सल होता है, एक रिलायबल पैटर्न फॉर्म होता है, सो यहाँ पर हम लोग डेफिनेटली एक बाय पोजीशन लेकर चल सकते हैं। और अगर हमें बाय पोजीशन करनी है तो इस लेवल के ब्रेकआउट होने के बाद ही हम लोग बाय करेंगे, ठीक है, बिकॉज अगर इसे ब्रेक होता है तो एक गैप है जिसे वो फिल करने आ सकता है। बट आई थिंक कि अगर ये ऊपर साइड जाए तो ही आप लोग एक बाय इनिशिएट करेगा, वहां पर एक सेफ बेट आप लोगों को देखने को मिल सकती है। ओके, सो इसी के साथ सेशन को एंड करते हैं। गाइस एक इंपॉर्टेंट बात और, अ, मैं अपना एक trading सेटअप बना रहा हूँ, ऑलमोस्ट, अ, पाँच से चार दिन के अंदर ये मेरा trading सेटअप बन जाएगा। फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, एक टेबल बनवाई है एंड टेबल के साथ I am, मैं टू मॉनिटर्स ले रहा हूँ। सीपीयू के साथ बहुत ज़्यादा कॉस्टली है, मैं आप लोगों को बताऊँ तो सीपीयू बनाना बहुत ज़्यादा कॉस्टली है, और अगर आप चार स्क्रीन उसके साथ चलाना चाहो एक सीपीयू के साथ या दो screen, definitely very costly. So जो गोल्ड का प्रॉफिट आया उसी को यूज़ करेंगे बनाने के लिए एंड आई थिंक कि बहुत अच्छे से बन जाएगा। मैं एक ट्राईपॉड भी ले रहा हूँ और मैं एक कैमरा भी ले रहा हूँ, वेबकैम ले रहा हूँ, जिसके थ्रू मैं अच्छे से रिकॉर्डिंग कर पाऊंगा। मैं एक सॉफ्टवेयर अच्छे से परचेस कर रहा हूँ। मैं राइट नाउ फिल्मोरा परचेस लिए रखा था, बट उस वो करप्ट हो गया, वो चला नहीं, तो उसकी वजह से एडिटिंग में दिक्कत आ रही थी आप लोगों को प्रीवियस वीडियोस पे। अगर आप मुझे कोई बेस्ट सॉफ्टवेयर वीडियो एडिटिंग का बता सके, चाहे पेड हो चाहे फ्री हो, सो आप मुझे कमेंट सेक्शन पे बता सकते हैं, ठीक है। सो इसके बाद मेरी फॉरेक्स की सीरीज स्टार्ट होने वाली है थोड़े टाइम पे, उसके बाद क्रिप्टोस की सीरीज मेरी स्टार्ट होने वाली है एंड वेरियस चीज़ें मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ जैसे ही मेरा trading सेटअप बन जाएगा। सो मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगली वीडियो पे। मैं shivansh bhasin signing off and remember to follow my Instagram account.